हेलो फ्रेंट्स मैं वनुत्कुर मौर्या और आज की इस वीडियो में आपको बताने वलाऊं कि आप इनुफिनीक्स नौट 40X 5G में हैं करने के लिए आपको इस वीडियो में स्टार्टिंग से लेकि एंड तक वीडियो को थोड़ा भी स्किप नहीं करना वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मारे चैनल नहीं है तो चैनल को कर देगा सब्सक्राइब और बैल ऐकन पर क्लिक करके आने वाली हर वीडियो का अ इस पर क्लिक करने के बाद यहां पर आपको थोड़ा से नीचे आना है इसलिए मैं फिंगर्पिंट पर क्लिक करता हूं इस तरीके से मैंने अपने फिंगर को फिंगर्पिंट सेंसर पर रख दिया रखने के बाद यहां पर आपको अपने फिंगर्पिंट को एड कर सकते है यहां रहाओं हो मैं अलग-अलग विंगर्स को आड़ रहा हूं आड़ होने के बाद यहां पर अगैं अपने फिंगर्स को fingerpin sensor पर लख देना है सोइस्ट यहां पर आप देख रहें मेरा fingerpin lock मेरे phone में सेट हो गया है अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को like and share कीजिएगा और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा इस तरीके से में अपने phone के home screen पे आगया हूँ और यहां मैंने अपने phone को off किया off करने के बाद यहां मैंने अपने fingerprint lock को open कर लिया इस तरीके से आप fingerprint lock setting कर सकते हैं मैंने आपको उसकी पूरी proper setting बता दी और मैंने आपको setting को check करके और set करके भी दिखा दिया इस तरीके से आप Infinix Note 40X 5G में fingerprint lock setting कर सकते हैं बहुत ही अच्छी डिन setting थी इस वीडियो के लिए एक like बनता है और आप कुछ वीडियो कैसा लगा आप हमें comment करके बता सकते हैं और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए का तब तक के लिए बैबे टड़ा थैंक्यूँग